दोस्तों, ब्रह्मांड का नाम आते ही अनंत तक फैले आसमान की कल्पना सामने आने लगती है और ये विचार भी आने लगता है कि इस ब्रह्मांड का केंद्र कहाँ है। तो आज ब्रह्मांड के केंद्र के बारे में जानते हैं। दोस्तों, वैसे तो हर छोटी बड़ी वस्तु का एक केंद्र होता है, लेकिन अगर ब्रह्मांड के केंद्र की बात करें तो वैज्ञानिक के अनुसार हमारे ब्रह्मांड का केंद्र नहीं है, बल्कि इसकी तो हर दिशा समान रूप से विस्तार हो रही है। ब्रह्मांड का कितना विस्तार है यह हम आज तक पूरा नहीं जान सके हैं, क्योंकि ब्रह्मांड का एक हिस्सा तो है जो हमें प्रकाश के कारण दिखाई देता है, जबकि ब्रह्मांड का एक हिस्सा वो भी है जिसे हम आज तक देख नहीं पाए हैं। माना जाता है कि ब्रह्मांड का जन्म बिग बैंग यानी महाविस्फोट के जरिए करीब चौदह अरब साल पहले हुआ था और उसके बाद से ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है, लेकिन यह विस्तार किसी एक दिशा में होने की बजाय हर दिशा में समान रूप से हो रहा है। आर्थर एडिंगटन और आर्थर मिलेंगे और जॉर्ज लेमेत्रे जैसे वैज्ञानिक ने अपने अपने सिद्धांतों के जरिए ब्रह्मांड के विस्तार और इसके केंद्र का पता लगाने के प्रयास किए हैं, लेकिन अभी तक किए गए सभी निरीक्षण ब्रह्मांड के केवल उतने ही हिस्से के बारे में जानकारी देते हैं जिसे हम देख पाते हैं। इससे बाहर के दायरे में मौजूद ब्रह्मांड के बारे में अभी तक कुछ भी कह पाना संभव नहीं है। बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार इसका विस्तार करते हुए अंतरिक्ष का कोई केंद्र नहीं है और अभी तक किए गए सभी निरीक्षण भी इस बात को सच साबित करते हैं।
दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही जानकारी वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।